हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। Axis IAS YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संदीप कुमार। आज हम लोग चर्चा करेंगे जो सहायक समीक्षाधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी UPPSC द्वारा आयोजित किया जाएगा 11 फरवरी को, उसके बारे में, क्योंकि Admit कार्ड जारी हो चुके हैं, 11 फरवरी को एग्ज़ाम है, आज 31 जनवरी है, यानी कुल मिलाकर के आपके पास 10 दिन से 10 दिन बचे हुए हैं, है ना। इन 10 दिनों में आपको कैसी स्ट्रेटजी अपनानी है, किस हिसाब से काम करना है कि आपका पेपर आराम से निकल जाए। देखो, हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि दोनों पेपर को एक साथ कवर करना। अब मेरी आशा है कि जो लोग भी तैयारी कर रहे थे पिछले सालों से, या छः महीने, आठ महीने, दस महीने, जो भी, तो उन सभी लोगों को ध्यान देना है कि एग्ज़ाम आपको देना है। आपकी तैयारी का स्तर चाहे जो भी हो, अगर आपका बेसिक एरिया कवर है, ठीक है, तो आपको एग्ज़ाम देना ही देना है। क्यों देना है, मैं उसका भी एक रीज़न बता देता हूँ। जैसे आप सभी के जितने भी लोग हैं जिन्होंने फॉर्म भरा था, है ना, उन सबके Admit कार्ड जारी हो चुके हैं। और Admit कार्ड आप UPSC की वेबसाइट से, सॉरी UPPSC की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। पहले क्या होता था, एग्ज़ाम यूपी ट्रिपल एस सी कराता था तो उसका स्तर थोड़ा अलग होता था, है ना। और इस बार UPPSC करा रहा है तो एग्ज़ाम का स्तर थोड़ा सा अलग होगा और वो कहीं ना कहीं मैच करेंगे जाके आपके पीसीएस एग्ज़ाम में। अब देखो, सिंपल सी बात है, इन दस दिनों में हमें क्या करना है, हमारे पास कुल मिला के अगर बात करें ro aro के एग्ज़ाम में, जैसे हिस्ट्री, ठीक है, geography, geo, polity, economics, environment, EVS, science and tech और करंट अफेयर्स, ठीक है, ये मोटे मोटे सब्जेक्ट हैं। यानी सब्जेक्ट एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, कुल मिला के सात सब्जेक्ट हैं जीएस फर्स्ट पेपर के अंतर्गत। अब जीएस फर्स्ट पेपर में सात पेपर हैं, तो हिस्ट्री से मान के चलिए करीब बारह से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। यही हाल ज्योग्राफी का है, यही हाल पॉलिटी का है, यही हाल इकोनॉमिक्स का है, ईवीएस का है, साइंस एंड टेक का है, करंट अफेयर्स का है। तो अगर मैं ठीक से अगर बात करूं तो पर डे एक सब्जेक्ट आपको रिवाइज करना है। उन सब्जेक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है जो आपको बहुत अच्छी तरीके से आते हैं। देखो, टाइम कम है आपके पास, एग्ज़ाम तो देना ही देना है। और जनरली क्या होता है कि एग्ज़ाम जैसे मान लिया चार लाख लोगों ने फॉर्म भरा है तो लगभग ढाई से तीन लाख लोग एग्ज़ाम देते हैं, लगभग एक लाख लोग के आसपास एग्ज़ाम <coughs> छोड़ देते हैं।
तो इसमें जो तुम्हारे दो घंटे के अंदर आपको इनको करना होता है, तो मेरा ये एक स्ट्रेटजी रहती है कि मैं हिस्ट्री को पहले दिन हिस्ट्री को, दूसरे दिन ज्योग्राफी, पॉलिटी, फिर इकोनॉमिक्स, अलग अलग दिन पे रख लेता हूँ, है ना। सबसे पहले क्या करता हूँ कि अपनी थ्योरी पोर्शन को कंप्लीट करता हूँ, देन उसके बाद एमसीक्यू ट्राई करता हूँ। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे करंट अफेयर्स की बात करूँ तो सारे सब्जेक्ट और स्टेट स्पेसिफिक क्वेश्चन मिला करके लगभग 20 क्वेश्चन करंट अफेयर से, 20-25 क्वेश्चन करंट अफेयर से पूछे जाते हैं। जैसे राम मंदिर का निर्माण हुआ है ना, राम मंदिर किस शैली में बना हुआ है, क्या उसकी विशेषताएं हैं, मूर्ति कहाँ से आई है, ताला कहाँ से आया है, तो ये सारे क्वेश्चन भी, क्योंकि राम मंदिर उत्तर प्रदेश, अभी देखो इंटरव्यू हुए पीसीएस के, फाइनल रिजल्ट भी आ गया है, तो उसमें राम मंदिर का मुद्दा छाया रहा। UPSC के इंटरव्यू हैं उनमें भी राम मंदिर का मुद्दा छाया रहा। तो इस तरह के जो कोई जितने भी डिस्प्यूट वाली चीज़ें होती हैं उनके क्वेश्चन बहुत अच्छी तरह से आते हैं। राम मंदिर पे हमने कई वीडियो बनाए हैं, इतिहास को लेकर के राम मंदिर का कब क्या हुआ उसको लेकर के हमने काफ़ी सारे वीडियो बनाए हैं, तो वो वीडियो आप देख करके समझ सकते हैं। उसके बाद अगर ज्योग्राफी की बात करें, India and world geography, Bharat के भूगोल से लगभग 11-12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह लगभग 10 क्वेश्चन के आसपास वर्ल्ड ज्योग्राफी से पूछे जाते हैं। खासकर एशिया महाद्वीप में ज़्यादातर देशों की राजधानियाँ, मुद्राएं, ठीक है, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ वगैरह। उसके बाद अफ्रीका महाद्वीप में कुछ झीलें हैं, नदियां हैं, नहरें हैं, है ना, जो अंतर्राष्ट्रीय इंपॉर्टेंस की चीज़ें हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। बेसिक इकोनॉमी पूछी जाती है। बेसिक इकोनॉमी के अंतर्गत जैसे हमारा अर्थव्यवस्था कैसे चलती है, क्या है जीडीपी, जीएनपी, बैंकिंग सेक्टर, ठीक है, मुद्रा, बजट, इन सब के विषय में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हमारी ग्रोथ रेट क्या है, कैसे ग्रोथ करती है चीज़ें, है ना, उनके विषय में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर वर्ल्ड इकोनॉमी की लेकर बात करें तो कुछ करंट रिसेंट की अपडेट आई हैं, ठीक है, कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, है ना, जैसे आईएमएफ जारी करता है, विश्व बैंक जारी करता है, इनका मुख्यालय कहाँ पर है, ये क्या काम करते हैं, कौन कौन से इसमें निदेशक हैं, इन सब के बारे में। बेसिक इन्वायरमेंट स्टडीज के बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साइंस एंड टेक का geography portion, history, sorry science and tech में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, बायो से ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, क्योंकि बायो और ईवीएस के क्वेश्चन कभी कभी क्या हो जाते हैं, हम समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। जनसंख्या और नगरीकरण से भी पिछले कुछ सालों से एक दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो वो उसको पकड़ के चलना है। शेड्यूल ट्राइब से पॉलिटी का सेक्शन है, शेड्यूल ट्राइब से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखो, अगर वन बाई वन हम सब्जेक्ट की बात करें जीएस फर्स्ट पेपर में, तो ऐसी क्या क्या चीज़ें हैं जिनको हम ध्यान दे सकते हैं। जैसे वेट ए सेकेंड, जैसे अगर बात करें हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में आपका जो है प्राचीन भारत का इतिहास। अब प्राचीन भारत में जो मोटी मोटी चीज़ें हैं, जैसे हड़प्पा।
इंडस वैली सिविलाइजेशन IVS जिसको बोलते हैं, इंड IVC, Indus valley civilisation के बारे में एक आधा क्वेश्चन पूछा जाएगा, हर बार पूछा गया है। उसके बाद मगध, मगध का उत्कर्ष और खासकर मौर्य साम्राज्य इंपॉर्टेंट होता है। उसके अलावा अगर बात करें, उसके अलावा वैदिक काल आपका है, ठीक है। वैदिक काल में कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, उनके बारे में आपको पूछा जा सकता है। उसके अलावा अगर बात करें, उसके अलावा मौर्य काल के बाद बौद्ध और जैन, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछा गया है। जो तुम्हारे छह षट दर्शन है, षट दर्शनों के बारे में पूछा जाएगा। मौर्योत्तर काल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है आर्ट एंड कल्चर के दृष्टि से, मौर्योत्तर काल के बारे में पूछा जाएगा। गुप्त साम्राज्य के आर्ट एंड कल्चर, जैसे गुप्त साम्राज्य में ही आपकी नागर द्रविड़ और बेसर शैली की शुरुआत हुई, तो गुप्त काल से रिलेट करके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जब हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास की बात करते हैं तो मध्यकाल में सल्तनत और मुगल और उसके बाद विजयनगर साम्राज्य, कुछ दक्षिण के कुछ राज्य हैं, प्राचीन भारत में भी दक्षिण के पांड्य है, है ना, और कुछ दक्षिण के राज्य हैं, मदुरै मदुरै वगैरह का इतिहास है, और जो तुम्हारा संगम साहित्य है, इनसे भी इसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो कुल मिलाकर के प्राचीन और मध्यकालीन भारत में एक सीपरेट पोर्शन है जहां से हर बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, और प्राचीन भारतीय इतिहास से कम से कम पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्राचीन भारतीय इतिहास जब रिवाइज करेंगे तो आपको ये ध्यान देना है कि किन सेगमेंट से, जैसे साहित्य वाले सेगमेंट से जहां जिनको हम स्रोत के रूप में उपयोग करते हैं कि इतिहास हमें कहां से पता चला। भाई इंडिका किसने लिखी, मेगस्थनीज ने लिखी, क्या था इंडिका में, उसके बाद चाणक्य ने क्यों जो अर्थशास्त्र लिखा वो किस विषय पर केंद्रित था, क्या उसके आयाम थे, कितने भागों में बटा है, तो इस तरह की चीजें पूछी जाएंगी। और साहित्य की दृष्टि से हमारा प्राचीन भारत काफी इंपॉर्टेंट है, तो वहां पर आपको फोकस करना है। मध्यकालीन भारतीय इतिहास की बात करते हैं, मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत आपको सल्तनत काल पे ध्यान देना है, खासकर इस समय जो साम्राज्यों का गठन हुआ, जैसे बाजार नियंत्रण व्यवस्था है, इन सब के बारे में आपको काफी चीजें ध्यान रखनी है। हो जाएगा मध्यकाल। मध्यकाल के बाद फिर तुम्हारा सल्तनत के बाद मुगल आते हैं, है ना। मुगल भी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक राम मंदिर मुद्दे को लेकर के मुगल बाबरी मस्जिद अठारह सौ पंद्रह सौ अट्ठाईस में, है ना, बाबरी मस्जिद रामकोट मंदिर और राम का किला के स्थान पर ही बाबरी मस्जिद को बसाया गया, तो वो इतिहास आपको पता करना है। मुगल काल में कौन सा राजवंश, कब राजा कौन सा आया, कितने युद्ध लड़े, ये सारी चीजें काफी इंपॉर्टेंट होती हैं। और अगेन साहित्य।
कला, कला में चित्र और निर्माण कला, ये दो बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं, ठीक है। तो इनको आपको देखना है, इन दो महत्वपूर्ण चीजों से लगभग दस क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद आगे बढ़ जाएंगे ब्रिटिश उपनिवेश, उसके बाद आधुनिक भारतीय इतिहास में जब हम आएंगे ना तो उत्तर मौर्य का, उत्तर मुगल पढ़ेंगे, ठीक है। उत्तर मुगल के बाद आपको ध्यान देना है कि जो कंपनियां भारत आई उनका कहाँ कहाँ किस कंपनी ने किस स्थान पर अपनी कोठी लगाई। ईस्ट इंडिया कंपनी आई, French East India French company आई, पुर्तगाली आई, कब कौन सा किस काल में आया, कहाँ पर आया, है ना, उन्होंने सबसे पहले व्यापारिक कोठी या कंपनी की स्थापना कहाँ करी, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश रो aro हो रहा है, तो वो चीज़ें, और ये आपके पीसीएस में भी वर्क कर जाएंगी अगर आप रो aro और पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं। तो ये आपका आधुनिक भारतीय, और फिर गांधी युग, गांधी युग में खासकर उन्नीस सौ पंद्रह में गांधी जी का आगमन भारत होता है दक्षिण अफ्रीका से, उन्नीस सौ उन्नीस बीस इक्कीस में एक मूवमेंट चलता है, फिर तीस बत्तीस में एक मूवमेंट चलता है, फिर उन्नीस सौ बयालीस में एक मूवमेंट चलता है। तो इन मूवमेंट के बारे में आपको पता होना चाहिए, नरम दलीय गरम दलीय राजनीति के बारे में, इतिहास के और भी सारी चीज़ें हैं, है ना। जो पुनर्जागरण भारत में आया, पुनर्जागरण काल के नाम से जिसको जानते हैं, जहाँ राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद, है ना, रामकृष्ण परमहंस जैसे लोग आए, तो वहाँ पर क्या सामाजिक जीवन में चेंजेस आए, तो वो सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो कुल मिलाकर के एक दिन है, आठ से दस घंटे आपको इसको रिवाइज करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद अगर पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी सेक्शन में क्या होता है, पॉलिटी सेक्शन में जैसे प्रस्तावना, फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, संसद, सुप्रीम कोर्ट, अभी हाल फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति हुई, तीन दलित जजों की नियुक्ति करी गई, तो फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, है ना, इनसे लगभग तीन से पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर साल, तो ये आपको याद रखना है। दूसरा, संसद, राज्य विधानमंडल, राज्य विधानमंडल, पंचायती राज, पंचायत सिस्टम, है ना, कुछ कॉन्स्टिट्यूएंस बाजी हैं जैसे election commission of India, ECI, वित्त आयोग, वित्त आयोग के अलावा और भी तुम्हारे आ, कुछ संगठन हैं जैसे सीबीआई, इसको पावर कैसे मिलती है, ईडी, है ना, संघ लोक सेवा आयोग, यूपीएससी, यूपीपीएससी, इनके सदस्यों की नियुक्ति कैसे होती है, क्या प्रोसीजर है उनका, राज्यपाल।
राष्ट्रपति, supreme court, high court, collegium जजों की नियुक्ति। तो ये तुम्हारे करंट रिसेंट के टॉपिक हैं जहां से हंड्रेड परसेंट मान के चलिए अगर बीस क्वेश्चन पूछे गए तो ये मान के चलो पंद्रह क्वेश्चन इन्हीं टॉपिक से होंगे। तो ये आपका पॉलिटी सेक्शन कवर हो जाएगा। पॉलिटी सेक्शन के बाद आप ज्योग्राफी पोर्शन में आएंगे तो ज्योग्राफी में तुम्हारी जैसे राजधानियां हैं, है ना, और ज्योग्राफी पॉलिटी को मिला करके क्वेश्चन आता है। एग्रीकल्चर योजनाएं जो ज्योग्राफिक इंडिकेशन के तौर पर काम करती हैं, अगर तूफान वगैरह आया है वर्ल्ड ज्योग्राफी में वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नदियाँ, पहाड़, है ना, सहायक नदियों के बारे में ज्योग्राफी में क्वेश्चन पूछा जाता है। डैम वगैरह का अगर निर्माण किस अभी हाल फिलहाल में किसी नदी पर हुआ है तो उनके बारे में पूछा जाएगा। तो इस तरह आपको ज्योग्राफी भी करनी है, है ना। और ज्योग्राफी में एक चीज़ याद रखना, आपको एग्रीकल्चर पोर्शन, है ना, परिवहन चीज़ें जैसे सड़क मार्ग, जल मार्ग, है ना, रेल मार्ग, तो इनके बारे में आपको पूछा जाएगा। नक्शा आपने देखा ही है, भारत का नक्शा, कितने राज्य हैं, यूटीज वगैरह, उनकी क्या कंडीशन है, कौन सा राज्य का गठन कब हुआ। तो ये ज्योग्राफिक की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उन पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करके जाना है, क्योंकि यही वो सेगमेंट है जहाँ से पिछली बार भी क्वेश्चन पूछे गए, इस बार भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। सेंसस से क्वेश्चन कम आ रहे हैं, जैसे जनसंख्या की अगर बात करें तो क्वेश्चन वहां से कम आ रहे हैं। उसके बाद आपका साइंस एंड टेक हो जाएगा। ए हाँ, साइंस में लगभग जीव विज्ञान पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, लगभग आठ से दस क्वेश्चन जीव विज्ञान पोर्शन से आते हैं। रिसेंट डेवलपमेंट कौन सी हैं, विटामिन्स के प्रकार हैं, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट, वसा, अम्ल, ये सब आपको पढ़ना ही पढ़ना है। बेसिक आपको जियोग्राफी, जीव विज्ञान पढ़नी है। केमिस्ट्री से एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खासकर फार्मूले को लेकर के, जैसे बेकिंग सोडा, धवन सोडा, खाने का सोडा, हो सकता है मिलान के लिए क्वेश्चन पूछ लिया जाए। उसके अलावा फिजिक्स भी इंपॉर्टेंट है, जैसे न्यूटन के नियम है, है ना, बलगतिकी वगैरह है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ रिसेंट सिनेरियो को, जैसे जो तुम्हें अंतरिक्ष टेक्नोलॉजी है उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, है ना, डिफेंस टेक्नोलॉजी है उससे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, तो वो साइंस एंड टेक का भाग है। फिर उत्तर प्रदेश में जो राष्ट्रीय महत्व की चीज़ें हैं वो उत्तर प्रदेश के, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पशुपालन, कृषि, डेयरी, उत्तर प्रदेश के विशेष संबंध में क्वेश्चन पूछा जाता है। समसामयिकी में सब जो बीस पच्चीस तीस क्वेश्चन आते हैं, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उत्तर प्रदेश विशेष से आ सकते हैं, डिफेंस कॉरिडोर पूछा जा सकता है, है ना, उत्तर प्रदेश के किन व्यक्तियों को साहित्य सम्मान मिले, अभी पद्मश्री, पद्मश्री, पद्म विभूषण, ये सारे सम्मान बटे, उसके पहले द्रोणाचार्य अर्जुन पुरस्कार, ये सारे खेल रत्न पुरस्कारों का वितरण किया गया, तो वो नाम पूछे जाएंगे। कुछ किताबें हैं जिनका आ, इनॉग्रेशन हुआ होगा, है ना। हो सकता है कुछ ऐसी किताबें हों जिनको पुरस्कार भी प्राप्त हुआ हो, विद्या भारती पुरस्कार वगैरह, साहित्य पुरस्कार वगैरह, तो वो चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। पॉलिटिकल स्टेट, पॉलिटिकल जो लीडर होते हैं वो भी कई सारी किताबें लिखते हैं। कभी-कभी किताबें क्या होती हैं, कंट्रास्ट कर जाती हैं उनकी आइडियोलॉजी से, तो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक क्वेश्चन पूछने का एक विस्तृत औरा है। लेकिन UPPSC RO ARO का पेपर सेट करते समय इतना जरूर ध्यान रखेगी कि बच्चे क्या, भाई ro ARO की पोस्ट कैसी होती है, आपको सचिवालय में बैठ के काम करना है, फील्ड का वर्क आपके पास ज़्यादा नहीं होता है, पब्लिक से आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा, जाना नहीं पड़ेगा, तो चीज़ें क्या हैं आपके अंदर में होंगी, तो इसका मतलब क्वेश्चन पेपर भी उसी हिसाब से डील किया जाएगा, है ना। तो ये है फर्स्ट पेपर। उसके बाद अगर बात करें सेकंड पेपर की, तो सेकंड पेपर में जनरली हिंदी है, हिंदी वही है एज इट इज है, जैसे पीसीएस वगैरह में हिंदी होती है, तो वो सारी चीज़ें आपको फोकस करनी है, है ना। अगर जीएस टू की बात करें, वेट ए सेकेंड, हाँ, तो जीएस अगर टू की बात करें तो इसमें साठ क्वेश्चन पूछे जाने हैं हिंदी के, सिर्फ हिंदी पूछी जाएगी। और हिंदी में अगर हम बात करें तो जैसे पिछली बार पूछा गया विलोम शब्द, पर्यायवाची, वर्तनी, वाक्यगत अशुद्धियाँ, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे विलोम, पर्यायवाची, पर्यायवाची शब्द, वर्तनी सुधार, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तत्सम तद्भव, संधि, तो ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। करीब सात से नौ टॉपिक हैं जिनको आपको रिवाइज करना है। भाई दो तीन घंटे इसको रिवाइज करना है, बाकी सारी चीज़ें के लिए क्या करना है आपको, जीएस पढ़नी है, क्योंकि जीएस काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इतना करते हुए जाना है और आपका टॉप के आसपास पहुंच जाएंगे। आपको लाने कितने नंबर हैं, एक सौ बीस नंबर के आसपास लाने हैं दोनों पेपर को इक्वल करके, है ना। तो इतना कर लोगे तो आपका आराम से हो जाएगा। मैथ, रीजनिंग, मेंसुरेशन, ये दुनियादारी पूछी नहीं जाती। कभी कभार एक आधा क्वेश्चन तुम्हारा रीजनिंग का मिल जाता है, जैसे कोडिंग डिकोडिंग है, अ, अ, रक्त संबंध है, है ना, इनसे कभी कभार मिल जाता है। लेकिन जनरली क्या होता है कि आपका जीएस फर्स्ट पेपर जीएस पे फोकस होता है, history, polity, geography, economy, current affairs, Uttar Pradesh का इतिहास, भूगोल, है ना, तो ये सारी उत्तर प्रदेश विशेष संबंध में पूछी जाती है। सेकंड पेपर में आपको सिंपल सा हिंदी देना है।
और देखो पेपर तो ठीक ठीक ठाक आएगा, UPSC बना रही है पेपर, UPPSC बना रही है पेपर, तो इसका मतलब पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा अच्छा ही होगा। तो चीज़ें ध्यान देते हुए आपको करना है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि नहीं हमें पेपर छोड़ देना है तो ये गलती मत करिएगा। क्यों नहीं करिएगा? उसका रीज़न है कि अगली बार जब आप तैयारी करने के उद्देश्य से आएंगे चीज़ का, तो क्या करना है आपको, चीज़ों को ध्यानपूर्वक आगे ले जाना है।
तो भी आप।
और ध्यानपूर्वक आगे ले जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट मान के चलिए आपका चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो इसलिए डरना नहीं है, फियर नहीं लेना है, क्योंकि पेपर चीज़ें ही ऐसी है भाई, करेक्टर से आपके करियर से जुड़ा हुआ मामला है, तो डरना लगना तो आपको लाजमी होना चाहिए, है ना। फिर भी आप बड़े ठंडे दिमाग से, बड़े ठीक ठाक से जाएंगे पेपर देने। ग्यारह फरवरी को है तो टाइम कम है, रिवीजन ज़्यादा करिए, चिंता कम करिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, नमस्कार।